नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। शनिवार के दिन एक जालदार जटा वाला नारियल ले और बहते जल में काले वस्त्र में लपेटकर 100 ग्राम काले तिल और उड़द की दाल एक किल के साथ शनिवार को प्रवाहित कर दे। shani rahu ketu जनित कोई भी और इसके अलावा और कोई ऊपरी बाधा होगी तो उतर जाएगी। मंगलवार को एक नारियल सवा मीटर लाल कपड़े में लपेटकर अपने ऊपर से सात बार उतार कर श्री hanumanji के चरणों में रख दे। किसी भी प्रकार की बाधा, नज़र दोष, ज्वर होगा तो उतर जाएगा। यदि rahu से संबंधित कोई समस्या है, तनाव है तो क्रोध बहुत आ रहा है, काम कुछ नहीं बन पा रहा है तो बुधवार की रात्रि को एक नारियल सिर के पास रखकर सोएँ। अगले दिन सुबह नारियल गणेश जी के मंदिर में कुछ दक्षिणा के साथ अर्पित कर दे और तथा विघ्नहर्ता गणेश स्तोत्र का पाठ करें। सब अमंगल दूर होकर मंगल ही मंगल हो जाएगा। यदि आर्थिक समस्या से घिर गए हैं तो लगातार आठ आठ मंगलवार hanumanji के मंदिर में एक नारियल लेकर जाएँ, उनको उसके सिंदूर से स्वास्तिक बनाएँ। hanumanji को अर्पित कर वहाँ बैठकर ऋण मोचक मंगल स्तोत्र का पाठ करें, शीघ्र ही लाभ होगा। यदि कुंडली में shani, मंगल, rahu, ketu शुभ स्थिति में नहीं है या इनकी अशुभ दशा चल रही है तो शनिवार को एक सूखा मेवे वाला नारियल लेके आए और उसके ऊपर एक छोटा सा मुख बनाकर उसमें थोड़ा सा मेवा, चीनी का बूरा, शक्कर भरकर किसी पीपल के पेड़ के नीचे गड्ढा खोदकर उसे दबा दे, वापस चले आए। यदि व्यापार में निरंतर हानि हो रही है और रुकने का नाम नहीं ले रही है तो गुरुवार के दिन एक नारियल लेकर सवा मीटर कपड़े में लपेटे, एक जुड़ा जनेऊ, सवा पाव पीले मिष्ठान के साथ श्री किसी विष्णु मंदिर में हानि रोकने की प्रार्थना व संकल्प के साथ रख के आए। तत्काल हानि समाप्त होकर लाभ प्रारंभ हो जाएगा। यदि धन का संचय नहीं है तो परिवार और परिवार की आर्थिक दशा को लेकर चिंता है तो शुक्रवार के दिन माँ लक्ष्मी के मंदिर में जाएँ। माँ के श्री चरण में एक जटा वाला नारियल, गुलाब व कमल के पुष्प तथा पुष्प अथवा माला एक सवा सवा एक सवा मीटर गुलाबी और सफ़ेद वस्त्र अलग अलग सवा सवा मीटर, सवा पाव चावल, दही, मिष्ठान, एक एक जुड़ा जनेऊ माँ को भेंट अर्पित कर माँ को की कपूर व देसी घी से आरती करें या करवाएँ। अपने मन की व्यथा माँ के समक्ष रखें, शीघ्र ही आर्थिक पक्ष मजबूत होगा। यदि आप किसी गंभीर आपत्ति में घिर गए हैं और कोई मार्ग नहीं दिखाई दे रहा है तो दो नारियल और एक चुनरी कपूर जवा के फूल की माला लेकर देवी दुर्गा के मंदिर में जाएँ। एक नारियल चुनरी के साथ माँ को अर्पित करें। माला से माँ का श्रृंगार करा के माँ को कुछ मिष्ठान का भोग अर्पित कर कपूर से आरती करें। फिर एक बचे हुए नारियल को होम फट के उच्चारण के साथ माँ के समक्ष बलि दे, अर्थात नारियल फोड़ दे। सभी बाधाएँ आपसे दूर होगी। इसी प्रकार और भी रोचक जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक व शेयर करें। हमारे चैनल में विजिट करने के लिए धन्यवाद।